Hello guys, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं pathology of immune system की। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हम बात करते हैं इम्यून सिस्टम का जो है वो आज इंट्रो पार्ट है, इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिफिनेशन की, इम्यून सिस्टम की। तो सबको पता है defence system against any foreign pathogen. तो हमारी जो बॉडी इसके अगेंस्ट रिस्पॉन्स करती है उसको हम लोग इम्यूनिटी बोलते हैं, ठीक है। अब जो इम्यूनिटी होती है हमारी उसको हम टू टाइप्स में बोलते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। एक को इन्नेट बोलते हैं, इन्नेट इम्यूनिटी, एक को एक्वायर्ड बोलते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी कंफ्यूजन होती है कि कौन सा इनबॉर्न होता है और कौन सा एडेप्टिव होता है। तो मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्नेट में आई दिया हुआ है, इसका मतलब ये इनबॉर्न होता है। इसे आप याद रख सकते हैं, innate, I for innate and I for inborn. यहाँ पे एक्वायर्ड है, इसका मतलब है ये एडेप्टिव, ए से acquired and A for adaptive. आप याद रख सकते हैं। इननेट फॉर इनबॉर्न मतलब जब हम पैदा होते हैं तब से ये हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट रहता है, और एक्वायर्ड जो होता है हम इन्वायरमेंट के साथ या फिर दुनिया में आने के बाद जो हम एडेप्ट करते हैं वो उसको हम एडेप्टिव बोलते हैं या फिर एक्वायर्ड बोलते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं दोस्तों कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की। तो इसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है हम बात करते हैं। तो इननेट की अगर बात करते हैं दोस्तों, तो इननेट की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, सबसे पहले तो ये प्रेजेंट होता है right at time of birth, birth के टाइम से प्रेजेंट होता है, ठीक है। जबकि जो एक्वायर्ड होता है ये जब कब आता है हमारे आफ्टर एंटीजन एक्सपोजर। फिर बात करते हैं दोस्तों स्पेसिफिसिटी की। तो इनेट जो होती है ये नॉन स्पेसिफिक होता है, नॉन स्पेसिफिक, जबकि एक्वायर्ड जो होता है स्पेसिफिक होता है। मतलब नॉन स्पेसिफिक और स्पेसिफिक का मतलब ये होता है, यहाँ पे स्पेसिफिक मीन्स ये बस एक खास एंटीजन के अगेंस्ट ही काम करता है, ठीक है, एडेप्टिव। बट जो अगर हम इनेट देखेंगे तो नॉन स्पेसिफिक मतलब ये किसी भी पैथोजन किसी के भी अगेंस्ट काम कर सकता है। लेकिन इनेट में कोई भी मेमोरी प्रेजेंट नहीं होती है या कोई भी मेमोरी फॉर्म नहीं होती है, जबकि एडेप्टिव में मेमोरी प्रेजेंट होती है। फिर बात करते हैं एग्जाम्पल्स की, ठीक है। तो इनेट इम्यूनिटी के जो एग्जाम्पल आप ले लेते हैं, सबसे पहले तो वो होता है स्किन। यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि इनेट इम्यूनिटी का जो एक ऐसा एग्जांपल जो सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होता है, तो सबसे ज़्यादा जो होता है स्किन होता है। ये लार्जेस्ट सरफेस एरिया कवर करता है हमारे बॉडी में। आप फैगोसाइटिक्स सेल्स को भी ले सकते हैं, जैसे कि न्यूट्रोफिल न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट या फिर इनके सेल्स आप ले सकते हैं। और मेमोरी यहाँ पे जो एडेप्टिव में मेमोरी बनाता है वो होता है T cell and B cell. फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि कौन सा ह्यूमरल होता है एंड जो कौन सा होता है वो सेलुलर होता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो बी सेल होता है, बी सेल एंटीबॉडी फॉर्मेशन करता है और ये ब्लड के साथ या फिर आप बोल सकते हैं इजीली कहीं भी मूव कर सकता है, तो इस वजह से इसको हम लोग बोलते हैं ह्यूमरल। तो इससे आपको याद हो जाएगा कि बी सेल को अगर ह्यूमरल बोलते हैं तो टी सेल को हम लोग बोलेंगे सेलुलर, ठीक। फिर एक क्वेश्चन आता है मेरे दिमाग में, वो क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि फर्स्ट एक्सपोजर के बाद जो होता है कौन सा एंटीबॉडी सबसे पहले मतलब रिस्पॉन्स करता है, सेकंड टाइम में कौन सा रिस्पॉन्स करता है, कितने टाइम में कैसे रिस्पॉन्स करते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि दोस्तों अगर हम बात करते हैं फर्स्ट एक्सपोजर की, तो मैं यहाँ पे एक ग्राफ बना रहा हूँ, सिंपली ग्राफ, ठीक। अगर मान लीजिए यहाँ पे मेरा फर्स्ट एंटीजन एक्सपोजर हुआ है, तो ये मेरा फर्स्ट रिस्पॉन्स है, फर्स्ट इम्यून रिस्पॉन्स, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, आप देख सकते हैं। और जो ये है हमारा जो इम्यून रिस्पॉन्स है वो भी कुछ खास ज़्यादा मतलब अच्छे से एक्टिव नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये जो होता है इसको जो फर्स्ट एक्सपोजर होता है वो एंटीबॉडी एम करता है। फिर अगर हम सेम पैथोजन अगर बाद में हमारे बॉडी में आता है तो इसको बहुत छोटा सा टाइम लगता है। और जो आप देख सकते हैं टाइम ड्यूरेशन जो है एक्सपोजर के बाद एक्शन का बहुत कम टाइम है कंपेयर टू फर्स्ट वन, ठीक। और जो एक्शन आप देख रहे हैं यहाँ पे सेकंड टाइम का जो इम्यून रिस्पॉन्स है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। सेकेंड इम्यून रिस्पॉन्स इसको जो रिस्पॉन्स करता है वो IgG होता है, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि ऐसा कौन सा एंटीबॉडी है जो फर्स्ट इम्यून रिस्पॉन्स करता है और कौन सा है जो सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स करता है। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है, कि IgM जो होता है वो फर्स्ट रिस्पॉन्स करता है और जो IgG होता है वो सेकंड टाइम में रिस्पॉन्स करता है, ठीक है दोस्तों। फिर आगे बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो आज हम फिर बात करते हैं लिम्फोइड ऑर्गन्स की। लिम्फोइड ऑर्गन्स, तो लिम्फोइड ऑर्गन में सबसे पहले हम बेसिक बात करते हैं primary and secondary lymphoid organ की। Primary and secondary lymphoid organ की। तो प्राइमरी जो लिम्फोइड ऑर्गन होती है वो है थाइमस एंड bone marrow. Secondary spleen, lymph nodes, liver and यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा लिम्फोइड ऑर्गन है जो प्राइमरी भी है और सेकेंडरी भी है, तो इसको आप लोगों को अच्छे से याद रखना है, बोन मैरो। मैं आप आगे बताता हूँ कि क्यों ऐसा होता है, ठीक है। फिर बात करते हैं दोस्तों मैचुरेशन की, सेल्स की मैचुरेशन की हम बात करते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें सेल्स की मैचुरेशन की, तो लिम्फोब्लास्ट सेल, ये जो दोस्तों लिम्फोब्लास्ट सेल है ये एक्चुअली इमेच्योर WBC होता है, वाइट ब्लड सेल, जो कि बाद में मैच्योर इम्यून सेल को बर्थ देता है, जिसको हम लोग बोलते हैं लिम्फोसाइट। फिर थोड़ा डीपली बात करते हैं अगर, तो लिम्फो जो ब्लास्ट होता है, लिम्फोब्लास्ट सेल्स जो इमेच्योर सेल्स हैं, ठीक है, ये अब मैच्योर होंगे। तो कुछ सेल्स मैच्योर होके टी सेल्स में कन्वर्ट होते हैं, कुछ बी सेल्स एंड कुछ एन के सेल्स में। अब बात आती है कि ये जो प्रेजेंट होते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल लिम्फोब्लास्ट तो बोन मेरो में प्रेजेंट रहता है, जैसे मैंने बताया अभी बोन मेरो, ठीक है। फिर बोन मेरो से ये कौन से कौन से ऑर्गन में जाकर मैच्योर होते हैं, तो टी सेल जो है वो थाइमस में जाके मैच्योर होता है। आप यहाँ पे इजीली याद कर सकते हैं कि T for T cell and T for thymus, ठीक है। फिर बात करते हैं बी सेल्स की, तो बी सेल्स जो होता है वो बोन मेरो में ही रहता है और ये वहीं पे मैच्योर होता है। और एनके सेल्स भी मैक्सिमम जो 90% एनके सेल्स होते हैं वो बोन मेरो में ही मैच्योर होते हैं, बट कुछ कुछ केसेस में ये सेकेंडरी जो लिम्फॉइड ऑर्गन्स होते हैं जैसे लिम्फ नोड एंड स्प्लीन, ये वहाँ पे भी जाके मैच्योर होते हैं। फिर अगर यहाँ पे बात करते हैं हम कुछ एनके सेल्स के बारे में, तो एनके जो सेल्स होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, they are very important component of innate immunity. फिर बात करते हैं इसको हम लोग also known as granular lymphocyte, okay. अब बात करते हैं T cell, B cell and NK cell जब माइग्रेट करते हैं ये सारे कहाँ पे, सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन में, ठीक है। तो कहाँ कहाँ जा सकते हैं मैंने आपको बताया, लिम्फ नोड, स्प्लीन या फिर चैटिक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इनको डिस्कस करता हूँ अच्छे से। तो अगर हम बात करते हैं लिम्फ नोड की, ठीक है, तो ये एक स्ट्रक्चर मान लिया मैंने, लिम्फ नोड है, ठीक है, और ये हो गया हमारा उसका, ये मेडुलर पार्ट है और ये कॉर्टेक्स है इसका। अब हम बात करते हैं ये जो पार्ट होते हैं मेडुला और कॉर्टेक्स के बीच का, इसको हम बोलते हैं पैराकॉर्टेक्स एरिया। क्या बोलते हैं हम लोग? पैराकॉर्टेक्स या पैराकॉर्टिकल एरिया बोल सकते हैं। ये जो एरिया होता है ये बहुत ज़्यादा रिच होता है टी सेल से। यहाँ पे टी सेल्स बहुत ज़्यादा रिच होते हैं। जो कॉर्टेक्स होता है, कॉर्टेक्स के पास बी सेल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, बी सेल यहाँ पे बहुत रिच होते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं हम स्प्लीन की। तो अगर हम स्प्लीन की बात करते हैं तो ये मान लीजिए स्प्लीन है और ये इसके जो अराउंड एक शीट बनी होती है, एक टिश्यू से बनी होती है, जिसको हम लोग पाल्स टिश्यू बोलते हैं, जिसको हम लोग पेरी आर्टेरियोलर लिम्फोइड शीट भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो पाल्स टिश्यू होता है, ये जो पाल्स टिश्यू है, PALS tissue rich in T cells, ठीक है। अब बात करते हैं जीआईटी की। तो जीआईटी की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो जीआईटी में जो इंट्रा एपिथेलियम होता है वहाँ पे टी सेल्स बहुत ज़्यादा रिच होते हैं, टी सेल्स रिच। और जो म्यूकोसा होता है जीआईटी में, माल्ट वगैरह, वहाँ पे बी सेल्स बहुत ज़्यादा रिच होते हैं। तो I hope आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे immune cell and their properties. Thank you so much.